नमस्कार दोस्तों, Pcs Guruji में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस साल के अंत में अमेरिका का राष्ट्रपति का चुनाव होगा, अमेरिका के राष्ट्रपति का चुनाव होगा इस साल के अंत में, और अभी से ही बहुत ज़ोर शोर से तैयारियां स्टार्ट हो चुकी हैं। अ, इंडिया को लेकर वैसे तो काफ़ी ज़्यादा ये देखिए पूरी दुनिया की नज़र इसके ऊपर रहेगी और इंडिया की नज़र भी इसके ऊपर रहेगी, और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कि कौन जीतेगा कौन हारेगा। लेकिन फ़िलहाल जो खबर आ रही है उसमें ये आ रही है कि डेमोक्रेटिक पार्टी, वहाँ पर दो पार्टियाँ होती हैं, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक। तो डेमोक्रेटिक पार्टी की तरफ से भारत मूल की कमला हैरिस को वाइस प्रेसिडेंटशिप के लिए वो खड़ा कर रहे हैं, वो कैंडिडेट बनेंगे, कमला हैरिस बनेंगी, ठीक है। अब इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव है, इस चीज़, इस बात का बहुत प्रभाव है। तो इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि आ, कमला हैरिस वहाँ पे क्या, क्यों उनको इतना बढ़ावा दिया जा रहा है। दूसरी बात है जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है जी एस थ्री में कि डायस्पोरा, INDIAN DIASPORA जो होता है, जो वो इंडियंस जो बाहर रहते हैं, इंडिया से बाहर रहे हैं, चाहे वो फर्स्ट जनरेशन हो या सेकंड जनरेशन हो, उन लोगों का क्या कंट्रीब्यूशन हमारे देश के लिए है। तो इस वीडियो में हम इस सब बात को समझने की कोशिश करेंगे। एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, स्टार्ट करने से पहले जो लोग UPPCS 2021 की तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं और वो अगर तैयारी स्टार्ट करना चाहते हैं तो एक छः महीने का NCERT वाला कोर्स स्टार्ट कर, हमने किया हुआ है, तो वो ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दे रखा है, अपना फ़ोन नंबर, वहाँ पे वो नंबर लेके उसे कॉल कर सकते हैं, ठीक है। ठीक है दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, कमला जो हैरिस हैं, इनकी माँ जो तमिलनाडु से थी और उनके जो फादर है वो जमैका के रहने वाले थे। तो जमैकन फादर और इन साउथ इंडियन मदर की ये बेटी है कमला हैरिस। पेशे से ये एक लॉयर हैं और इन्होंने ह्यूमन राइट्स के लिए बहुत ज़्यादा काम किया है, खासकर जो माइग्रेंट्स आते थे, जो कि मैक्सिको से आ रहे हैं, इंडिया से आ रहे हैं, एशिया से आ रहे हैं, तो उन लोगों के राइट्स के लिए इन्होंने काफ़ी ज़्यादा कार्य किया है। इसलिए इनकी बहुत अच्छी इमेज है। 2017 में ये कैलिफोर्निया से एक सीनेटर, यानी जो हमारा जैसे एमपी होता है वैसे एक सीनेटर के रूप में वो चुनी गई थी और काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट है बात करने में, बोलने में, और काफ़ी एक एनर्जी इनमें रहती है। तो जो डेमोक्रेटिक पार्टी के जो कैंडिडेट हैं, जो बिडेन, जो बिडेन साहब ने अपनी तरफ से कमला हैरिस को वाइस प्रेसिडेंटशिप के लिए अपना कैंडिडेट घोषित किया है। अब जीतेंगे हारेंगे ये बाद में पता लगेगा, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट अगर जो बिडेन जीत जाएंगे तो ये कमला हैरिस वाइस प्रेसिडेंट बन जाएंगी, ठीक है। अब जो बिडेन ने इतना इंपॉर्टेंट चीज़ या इतनी इंपॉर्टेंट पोस्ट एक <clears throat> इंडियन जो माइग्रेंट है या इंडियन माइग्रेंट तो नहीं कहूँगा, एक इंडियन ओरिजिन की लड़की को क्यों दिया है, इसके पीछे कई पॉलिटिकल बातें हैं, समझना ज़रूरी है। देखिए, अमेरिका में दो पार्टियां होती हैं, एक है रिपब्लिक पार्टी और एक है डेमोक्रेटिक पार्टी, ठीक है। वहाँ यह इंडिया में मल्टी पार्टी सिस्टम है, वैसे यहाँ वहाँ पे नहीं है, वहाँ पे दो पार्टी सिस्टम है। वहाँ पे एक कुछ लोग डेमोक्रेटिक पार्टी के चुनते हैं, कुछ लोग रिपब्लिक पार्टी चुनते हैं। रिपब्लिक पार्टी में आपके डोनाल्ड ट्रंप हैं जो मौजूदा दौर में राष्ट्रपति हैं, ठीक है, और इनके जो चुनाव चिन्ह है वो है हाथी। वही डेमोक्रेटिक पार्टी के जो लोग हैं, जिसमें से आपका ओबामा आ जाते हैं, हिलरी क्लिंटन आ जाती हैं और जो बिडोन है, बिडेन है और अब कमला हैरिस है, ठीक है। तो ये लोग डेमोक्रेटिक पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं और इनका जो चुनाव चिन्ह है वो गधा है। इसमें देख रहे हैं गधा या घोड़ा, इसमें ये चुनाव चिन्ह है, ठीक है। अच्छा, अब इन दोनों के बीच में ही चलता रहता है, लेकिन कहा जाता है कि जो इंडियन माइग्रेंट्स हैं, जो इंडियन इंडियन लोग हैं, वो ज़्यादातर वो डेमोक्रेटिक पार्टी को सपोर्ट करते हैं। इसके पीछे कई कारण हैं कि वो डेमोक्रेटिक पार्टी को सपोर्ट इसलिए करते हैं क्योंकि डेमोक्रेटिक पार्टी जो है वो दो तीन मसलों में काफ़ी ज़्यादा इंडियंस के लिए सपोर्टिव रही है। जैसे कि <clears throat> डेमोक्रेटिक पार्टी ने हमेशा से टैक्स, जो प्रोग्रेसिव टैक्स स्ट्रक्चर की बात की है, ठीक है, और उन्होंने हमेशा कहा है कि जो अमीर लोग हैं उन पर टैक्स लगना चाहिए, अमीर, अमीर अमेरिकन पे टैक्स लगना चाहिए, वो जो पैसा कलेक्ट होगा वो गरीबों में बच जाना चाहिए। तो ये सब बातें जो होती हैं जो इक्वलिटी को प्रमोट करती हैं या सोशलिज्म को प्रमोट करती है, कहीं ना कहीं डेमोक्रेटिक पार्टी के जो आइडियोलॉजी है, जो आइडियोलॉजी है वो एशियंस और अमेरिका इंडियंस को बहुत ज़्यादा हेल्पफुल, क्योंकि ये लोग यार वहाँ जाते हैं तो उनको ऐसी एक पॉलिटिकल पार्टी का सपोर्ट चाहिए होता है जो ज़्यादा सोचती हो, कंस्ट्रक्टिव सोचती हो, जो सोचती हो कि आ, सब सोशल लेवल पे जो जिनको दिक्कत है उनको आगे बढ़ावा देना चाहिए, ठीक है। अब ये देखिए ना, डेमोक्रेटिक पार्टी के ही आ, जो बराक ओबामा थे, जो कि पहले ब्लैक प्रेसिडेंट बने, तो डेमोक्रेटिक पार्टी थोड़ा सा एक प्रोग्रेसिव माइंडसेट की है, और फिर देखिए कमला हैरिस को उन्होंने ले लिया, ठीक है। तो थोड़ा सा ये जो माइग्रेंट हैं उनको भी टारगेट कर रहे हैं इसके अंदर। अच्छा, <clears throat> लेकिन आ, ये आ, कहा तो जाता है कि चलो भाई डेमोक्रेटिक पार्टी के ये हमारे जो जितने इंडियंस हैं वो डेमोक्रेटिक पार्टी के सपोर्टर रहे हैं, लेकिन जब से डोनाल्ड ट्रंप आए हैं और डोनाल्ड ट्रंप का जैसे एग्रेसिव जो पॉलिटिकल कैंपेन रहता है, और उन बीच में उन्होंने जो फिर हाउडी मोदी जो कैंपेन स्टार्ट किया था, हाउडी मोदी ने बहुत हेल्प किया है डोनाल्ड ट्रंप को, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने मोदी के कारण बहुत सारा इंडियन वोट अपनी तरफ अट्रैक्ट करने में कामयाब हुए हैं वो, ठीक है। खासकर गुजराती वोट जो है, जो वो रिपब्लिकन पार्टी की तरफ जा रहा है, तो बहुत हेल्प मिली है हाउडी मोदी कार्यक्रम से डोनाल्ड ट्रंप को, ठीक है। तो इसका ही काउंटर करने के लिए कमला हैरिस को किया गया था। तो पहले डेमोक्रेटिक पार्टी के पास बहुत इंजॉय करते थे वो लोग कि इंडियन हेल्प सपोर्ट है, लेकिन हाउडी मोदी का कार्यक्रम आता है, डोनाल्ड ट्रंप बहुत सारा वोट बैंक अपनी तरफ खींचते हैं, तो इसे काउंटर करने के लिए कमला हैरिस को खड़ा किया गया है कि वो जो इंडियन वोट्स हैं या जो एशियन वोट्स हैं या, या जो ब्लैक जमैकन वोट्स हैं वो डेमोक्रेटिक पार्टी को मिलने चाहिए, ठीक है। चलिए, ये तो बात कमला हैरिस की हो गई। अब हम बात करते हैं कि INDIAN DIASPORA की, ये <clears throat> क्योंकि ये टॉपिक जो है, देखिए कमला हैरिस बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर उसको इंडिविजुअल लेवल पर आप देख रहे हो, जीतेंगी हारेंगी तो अलग बात है, लेकिन क्वेश्चन जो बनेगा सिविल सर्विसेज में वो बनेगा कि INDIAN DIASPORA का क्या है। देखिए INDIAN DIASPORA का मतलब होता है वो इंडियन जो आ, बाहर विदेश में दूसरे देश में जाके बस गए, या तो उन्होंने सिटीजनशिप ले ली या आ, उनकी एक दो जनरेशन हो गई है, ठीक है। एन आर आईज तो होते ही हैं, साथ में आ, कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जिनके फोर फादर यानी कि उनके पापा या दादा वह बाहर गए थे और फिर वह बस गए, तो वो सिटीजन्स तो वहीं के हैं बट उनकी जो जड़ें हैं वो हिंदुस्तान की है। तो इसको INDIAN DIASPORA कहा जाता है। INDIAN DIASPORA हिंदुस्तान का सबसे बड़ा डायस्पोरा मतलब दुनिया में सबसे बड़ा डायस्पोरा जो है वो इंडियंस का है। तो इंडियन सबसे ज़्यादा फैले हुए हैं, लगभग <clears throat> एक आंकड़े के हिसाब से मोटा मोटा समझते हैं ढाई करोड़ इंडियंस जो हैं वो पूरे दुनिया में फैले हुए हैं, अलग अलग कंट्रीज़ में फैले हुए हैं। जिसमें सबसे ज़्यादा वो यूएई में है, सेकंड नंबर पे यूएसए में है, यूके में है, फिर सऊदी अरब में है, ठीक है। अच्छा, अब जो डायस्पोरा है, ये डायस्पोरा एक दिन में तो बनता नहीं है, सालों साल लगते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसकी जो ORIGIN हुआ, स्टार्ट हुआ, वो हुआ है अर्ली टाइम्स में। जब हम हड़प्पा मोहनजोदड़ो की बात करते हैं तो हड़प्पा सिविलाइजेशन को अगर डिटेल में पढ़ते हैं तो देखते हैं कि आपने पढ़ा ही है कि हड़प्पा जो टाइम पे ये लोग ट्रेड करने के लिए व्यापार बहुत करते थे हड़प्पा के लोग जो थे। तो इस चक्कर में फोटो देख रहे हैं तो बहुत सारे जो हड़प्पन सिटीजन्स थे वो आते हैं और सुमेरियन द्वीप हो गया, ये जैसे जब इसको अगर आज की भाषा में कहें तो ओमान, बहरीन, मेसोपोटामिया यानी इराक, यहाँ पर वो व्यापार करने आए और बहुत सारे हड़प्पा मोहनजो हड़प्पा सिविलाइजेशन के लोग इन सिविलाइजेशन में आके बसे। तो पहला जो एक देखा एक INDIAN DIASPORA बना, पहली बार हड़प्पा के टाइम पे बना, हड़प्पा सिविलाइजेशन के टाइम पे बना ही है, ठीक है। उसके बाद एक दौर आया 500 से लेकर छः सोलह सौ ए डी के बीच में आया, लगभग हज़ार ग्यारह सौ साल का समय रहा। इस टाइम पे जो इंडियंस हैं व्यापार करने के लिए, ठीक है, बाहर निकलते हैं। अगर हम नॉर्थ इंडिया की बात करें उस समय गुप्ता पीरियड चल रहा था या ख़त्म होने वाला था, साउथ में भी जो चोला पीरियड चल रहा था, ठीक है। तो इन लोगों ने व्यापार करने के लिए अलग अलग कंट्री की तरफ गए, इंडियन ओशन का जो पूरा है वहाँ पे गए, जैसे कंबोडिया हो गया, ठीक है, अगर एशिया की बात करते हैं कंबोडिया, लाओस, यहाँ पर गए। साथ में अगर हम वेस्ट की बात करते हैं तो इजिप्ट, जंजीबार, यमन, ओमान, यहाँ पर भी जाते हैं वो गए। तो सेकंड टाइम जो सेकंड एक वेव आई तो इस समय पाँच सौ से लेकर सोलह सौ ए डी के बीच में आई है, ठीक है। फिर तीसरा जो डायस्पोरा जो बना वो बनता है नाइनटीन सेंचुरी में, यानी कि जो ब्रिटिशर्स का कॉलोनियल टाइम था उस टाइम पे बनता है। ब्रिटिशर्स जैसे आपको पता है <clears throat> ब्रिटिशर्स या या पूरे यूरोपियंस वो व्यापार करते थे। व्यापार करने के लिए वो अलग अलग कंट्रीज़ में जाते थे, अलग अलग नए लोगों से उनका नए जगह पे जाते थे और वहाँ पर उनका रॉ मटेरियल यूज़ करते थे, उनके लोगों को इस्तेमाल यूज़ करते थे, एज अ स्लेव यूज़ करते थे, ठीक है। तो जब इंडिया में आए, पहले पोर्चुगीज़ आए, फिर फिर ब्रिटिशर्स आए, तो ब्रिटिशर्स ने गन्ने गन्ने की खेती के लिए, शुगर केन प्लांटेशन के लिए मजदूर चाहिए थे उनको। तो वो मजदूर, इंडियन मजदूर पहली बार 1879 में फिजी गए। वो फिजी जो है वो ऑस्ट्रेलिया और, और न्यूजीलैंड के आसपास एक द्वीप है फिजी। सबसे पहले जो इंडियन एक शिप में मजदूर के रूप में गए वो। <clears throat> फिजी आते हैं, वहाँ पर बसते हैं, ठीक है। आज जो फिजी की पॉपुलेशन का लगभग 42% जो पॉपुलेशन है वो इंडियंस ओरिजिन की है, यानी इतने लोग गए थे फिजी में शुगर केन प्लांटेशन के लिए गए थे, गन्ने के उत्पादन के लिए गए थे, ठीक है। अच्छा, उसी बीच में उसी टाइम में अगर हम वेस्ट की तरफ मूव करेंगे तो अमेरिका के पास जो Guyana, Suriname, Trinidad and Tobago जो है, ये साउथ अमेरिका के आसपास जो कंट्रीज़ हैं, यहाँ पर भी इंडियंस आए और यहाँ पर भी शुगर केन का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा उन्होंने किया, ठीक है। तो फिजी में भी गए, यहाँ पर भी गए, आपके Suriname, Guyana, Trinidad and Tobago गए, गए। इसलिए बहुत ज़्यादा <clears throat> आप देखो कि जो इस क्षेत्र में बहुत सारे इंडियंस बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। फिर जो इंडियंस ने अगर अफ्रीका की बात करते हैं तो जो कीनिया, युगांडा और जो तंजानिया में एक, एक रेलवे जो है ईस्टर्न, ईस्टर्न अफ्रीकन रेलवे, वो इंडियंस मजदूरों ने बनाई है। तो आप देखो कि जो अफ्रीकन कंट्रीज़ में भी इंडिया का बहुत बड़ा डायस्पोरा है, ठीक है। तो अलग अलग टाइम पे अलग अलग कारणों से इंडियंस गए, ठीक है। तो नाइनटीन सेंचुरी का क्या गया। उसके बाद ट्वेंटी सेंचुरी की बात करते हैं तो ट्वेंटी सेंचुरी में first world war, second world war हुआ। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के लिए तो खैर बहुत सारे इंडियंस ने युद्ध किया, लेकिन first world war, second world war के कारण बहुत सारा, क्योंकि बहुत सारे लोग मर गए थे, तो एक लेबर की शॉर्टेज हो गई कि काम कौन करेगा भाई, आदमी तो मर चुके हैं, ठीक है, औरतें तो काम करना शुरू कर दे। यही कारण था कि औरतें जब, जब आदमी मर गए, औरतों ने काम करना शुरू किया, तो जो वुमेन राइट्स को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला। पहली बार जो वोटिंग डालने का जो राइट है वो सब इसी कारण मिल पाया कि जब औरतों ने काम किया तो इनकी इंपॉर्टेंस समझ में आई, तो उनके वुमेन राइट्स दिए गए, ठीक है। इसी कारण इंडिया ने जब इंडियंस ने जब देखा कि भाई अमेरिका में, ब्रिटेन में, यूरोप में लेबर की शॉर्टेज आ रही है, तो उस लेबर शॉर्टेज को पूरा करने के लिए नाइनटीन फोर्टीज़ में, फिफ्टीज़ में बहुत ही तादाद में इंडियन गए, अमेरिका में बसे, यूरोप में बसे आगे, ठीक है। तो यह बहुत बड़ा डायस्पोरा इस समय बनाया गया। अच्छा, <clears throat> फिर फिफ्टी सिक्सटीज़ के आसपास मिडिल ईस्ट में ऑयल, तेल का पता लगा और तेल का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा मतलब होने लगा। तो फिफ्टी सिक्सटीज़ के आसपास चूँकि लेबर चाहिए होती थी, ऐसी ट्रेंड लेबर जो जाके वहाँ पे तेल ड्रिल कर सके, निकाल सके। कंपनियाँ तो यूरोपियंस होती थी, अमेरिकन होती थी, लेकिन जो जगह थी वो अरब देश, अरब कंट्रीज़ हुआ करते थे। तो वहाँ पर उस समय बहुत सारे इंडियंस वहाँ पर जाके बसे हैं। और इसी कारण है कि यूएई में, सऊदी अरब में बहुत बड़ा इंडिया, INDIAN DIASPORA है, बहुत सारे इंडियंस बसे हुए हैं। अगर आप पिक्चर देखें कि सलमान खान की जो भारत फिल्म आई थी, तो भारत फिल्म में भी यही चीज़ दिखाई गई थी कि सलमान खान तेल निकालने के लिए मिडिल ईस्ट जाते हैं, ठीक है। फिर बात करते हैं कि एक समय आया उसी समय नाइनटीन सिक्सटीज़ में, नाइनटीन सिक्सटी के आसपास बहुत सारे इंडियंस जो कंप्यूटर इंजीनियर थे, चूँकि इंडिया में बहुत सारे जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल पा रही थी, तो बहुत सारे इंडियन अमेरिका और यूरोप गए अपना टैलेंट को दिखाने के बहुत सारे इंजीनियर साइंटिस्ट वहाँ जा, जा गए और वहाँ जाके बस गए। फिर 1961 में इंडिया ने पुर्तगाल को, सॉरी, इंडिया ने गोवा को एनेक्स किया, ले लिया, ठीक है, पुर्तगाल के कब्जे में था गोवा। तो उस दौर में बहुत सारे इंडियन जो गोवा गोवा के रहने वाले लोग थे वो पुर्तगाल में आके बसे, ठीक है। आज जो पुर्तगाल के राष्ट्रपति हैं वो इंडियन ओरिजिन के, वो इंडिया पैदा हुए हैं, ठीक है। उसी तरह से जब मिलिटेंसी बहुत ज़्यादा हावी थी उस दौर में बहुत सारे पंजाबी, पंजाब में जब मिलिटेंसी थी एटीज़ के दौर में, बहुत सारे पंजाबी कनाडा कनाडा गए और कनाडा के बस गए। आज बहुत सारी तादाद में जो पंजाबी हैं वो कनाडा में बसे हुए हैं, ठीक है। और बहुत बड़ा उन्होंने डायस्पोरा क्रिएट किया है यूएसए में, कनाडा में, ठीक है। तो ये अलग अलग कारण ये रहे। फिर जो अफ्रीका में बहुत सारे जो इंडियंस थे वो एक युगांडा के एक, एक, एक तानाशाह था ईदी अमीन, तो ईदी अमीन ने जो ये इंडियंस को मारना पीटना शुरू किया क्योंकि तानाशाह था, तो ये बहुत सारे जो अफ्रीकन्स थे, जो इंडियन अफ्रीकन थे, वो माइग्रेट करके यूरोप में आते हैं। तो एक बार से नया डायस्पोरा क्रिएट हुआ यूरोप के अंदर। तो ये अलग अलग कारण रहे, अलग अलग समय रहे जब INDIAN DIASPORA बना है। मैंने आपको पूरा हिस्ट्री आपको इन सब चीज़ों की दे दी है आपको, ठीक है। अच्छा, अब <clears throat> जब हम आज की बात करते हैं <clears throat> तो देखते हैं कि बहुत सारे लोग हैं, एन आर आईज़ हैं, लगभग 140 कंट्रीज़ में हमारे इंडियंस हैं, चाहे एन आर आई के रूप में। एन आर आई का मतलब होता है वो इंडियन जो अमेरिका, जो इंडिया में नहीं रहता है। अगर कोई व्यक्ति छः महीने से ज़्यादा का वक्त बाहर रहता है, इंडिया में नहीं रहता है, तो उसको एन आर आई घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है। तो उनके उसके अपने प्लस और माइनस होते हैं, वो अलग बात है। फिर कुछ लोग होते हैं जैसे पीपल ऑफ इंडियन ओरिजिन, यानी कि जो जिनके ग्रैंडफादर वगैरह इंडियन रह चुके हैं और वो आए थे, तो वो सब आ, एक पी जिसे हम कहते हैं पी आई ओस, ठीक है। तो एन आर आईज हैं, पी आई ओज हैं, तो ये बहुत सारा डायस्पोरा इंडिया का बनाते हैं, क्रिएट करते हैं ये, ठीक है। अच्छा, अब इनका फ़ायदा क्यों होता है? देखिए, सवाल ये पूछा था कि INDIAN DIASPORA का फ़ायदा क्या है। देखिए, INDIAN DIASPORA के दो तीन फ़ायदे हैं, मैं आपको फटाफट बताता हूँ। पहला फ़ायदा, चूँकि इंडियंस बहुत ज़्यादा काम करते हैं, पैसा कमाते हैं और बहुत ज़्यादा तादाद में ये पैसा इंडिया को वापस भेजते हैं। रिपोर्ट अभी आई थी कि लगभग 80 बिलियन डॉलर इंडियंस ने इंडिया भेजा है। जो इंडिया बाहर रहते हैं, मिडिल ईस्ट में रहते हैं, अमेरिका में रहते हैं, कनाडा में रहते हैं, तो जो इंडियंस अपने रिश्तेदारों को, अपने परिवार को लगभग 80 बिलियन डॉलर के आसपास उन्होंने पैसा इंडिया भेजा, जो सबसे ज़्यादा है पूरे दुनिया में। सेकंड नंबर पर चाइना आता है, ठीक है। तो पैसा ज़्यादा भेजते हैं, जिससे कि इंडिया को, इंडिया के पास अपने डॉलर्स बहुत ज़्यादा आ जाते हैं, तो इंडिया को बहुत, इकोनॉमी को बहुत फ़ायदा मिलता है। साथ में जो ये एन आर आई होते हैं, ये लोग आ, एक सॉफ्ट इमेज क्रिएट करते हैं और एक तरह के प्रेशर ग्रुप बनते हैं। जैसे अमेरिका में बहुत सारे इंडियंस रहते हैं, तो वहाँ की पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करते हैं बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स में, और इंडिया के बेनिफिट के लिए काम हो जाता है। एक फॉरेन पॉलिसी में बहुत ज़्यादा हेल्प प्ले करते हैं। दूसरी बात है, बहुत सारा इन्वेस्टमेंट ये लोग करते हैं। जैसे चाहते हैं कि पैसा कमा लेते हैं, वो चाहते हैं कि इंडिया में जाके कोई कंपनी खोलें, कुछ इंडस्ट्री लगाएँ, तो बहुत सारा टैलेंट अपने साथ लेकर आते हैं, पैसा अपने साथ लेकर आते हैं, टेक्नोलॉजी अपने साथ लेकर आते हैं। तो एन आर आईज़ के बहुत ज़्यादा बहुत फ़ायदे हैं। ये अलग बात है कि नाइनटीन फिफ्टीज़ में जब नेहरू का टाइम था, उस समय एन आर आईज़ को अच्छा नहीं माना जाता था, क्योंकि नेहरू और उस समय के लोगों को ये विचार था कि जो ये एन आर आई हैं उन्होंने फ्रीडम फ्रीडम स्ट्रगल से मुंह मोड़ के चले गए ये और बचने का उन्होंने काम किया है, तो बहुत नेगेटिव माना गया। लेकिन धीरे धीरे बाद में एन आर आईज़ की इंपॉर्टेंस समझ में आई है और फिर उनको बहुत ही ज़्यादा हाथों हाथ लिया गया, बहुत ही ज़्यादा पॉलिसीज़ चली जिसमें कि इन इन एन आर आईज़ को या पी आई ओज़ को मतलब रिकॉग्नाइज़ किया गया, उनको हेल्प की गई। जिसमें से एक आता है प्रवासी भारतीय दिवस, जो हर साल 9 जनवरी को मनाया जाता है, जिस दिन महात्मा गांधी हिंदू साउथ अफ्रीका से हिंदुस्तान वापस आते हैं। तो भारतीय प्रवासी दिवस से भी मनाया जाता है कि जो लोग बाहर के लोग हैं तो उनसे इंटरेक्शन कर सकें, उनसे एक्सपीरियंस शेयर कर सकें, उनको उनको थोड़ा सा पुश करें कि वो इंडिया में आके इन्वेस्टमेंट करें या इंडिया में आके चीज़ों को बेहतर करें। तो ये सब चीज़ें हैं। एक मैंने मोटा मोटा आपको INDIAN DIASPORA का पूरा एक हिस्ट्री दे दी है और थोड़ा सा मैंने इसको इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बता दिया है। बाकी KAMALA HARRIS का देखिए क्या होता है, जीतते हैं कि हारते हैं, लेकिन ये तो सच है कि इंडिया की जो इंडियंस की और इंडिया की जो एक इमेज है वो बहुत अच्छी तरीके से विदेश में बन रही है। हमें इस चीज़ को और मजबूत करना चाहिए क्योंकि ये सब फॉरेन पॉलिसी का हिस्सा होती है। अगर कोई इंडियन जो अमेरिका का अगर राष्ट्रपति बन जाता है, अगर मैं तो वाइस प्रेसिडेंट राष्ट्रपति बन जाता है, तो समझिए कि कितना ज़्यादा बेनिफिट इंडिया को हो सकता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है, धन्यवाद।